हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग फंक्शन का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, Composite Function, जो काफ़ी इजी एंड इंटरेस्टिंग है। अभी तक हम लोग फंक्शन में domain, range, even function, odd function, periodic function, one one onto function detail में देख चुके हैं। A large number of questions practice किए हैं। आईआईटी जेईई के लिए फंक्शन एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और यदि आप आईआईटी के ट्रू ड्रीमर हैं तो फंक्शन आपका one of the strongest chapter होना चाहिए। और इसके लिए जितना क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने के लिए दिया गया है, ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होगा। जो क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो उसको देन एंड देयर लेट नहीं करना है, उसको डाउट में भेजिए और उसको क्लियर कीजिए। तो let us start today's class. Composite function. Composite function को फंक्शन ऑफ फंक्शंस भी बोलते हैं। इसको डिफाइन कैसे करेंगे तो इसको हम लोग समझेंगे डायग्राम के through. F is a function defined from set A to B. F का डोमेन सेट ए है और को डोमेन सेट बी है। G is another function which is defined from set B to set C. Function क्या है होता है? फंक्शन एक रिलेशन होता है, a special kind of relation. A one is related to B one through F and B one is related to C one through G. तो हम बोल सकते हैं ना कि A one is related to C one, A one related to B one है, B one related to C one है, then we can say A one related to C one. तो एक सिंगल फंक्शन जो सेट ए के एलिमेंट को सेट सी के एलिमेंट से रिलेट करे उसी को बोलते हैं Composite Function, और इसको डिनोट करते हैं जी ओ एफ से। जी ओ एफ हो गया, सिंबल हो गया Composite Function का। जी ओ एफ का मतलब है G O F equals to G of F X. X के जगह पर सेट ए का एलिमेंट रखेंगे ए वन, तो यह हो जाएगा F of A one. F of A one का आउटपुट क्या होगा? B one. B one G का इनपुट हो गया, जी ऑफ बी वन क्या होगा? सी वन। तो आपने इसमें रखा ए वन और वैल्यू मिला सी वन। तो यह फंक्शन जी ओ एफ क्या कर रहा है? सेट ए के एलिमेंट को सेट सी के एलिमेंट से डायरेक्टली रिलेट कर रहा है। तो G O F is called composite function. एक एग्जांपल से भी समझते हैं इसको। F x equal to given है x square plus one, G x equal to given है e to the power x, find G O F. तो क्या करेंगे हम लोग? G O F means G of F x.
सबसे पहले एफ एक्स का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो यहाँ पर, एफ एक्स के जगह पर रखेंगे x square plus one. G of x square plus one कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो जी एक्स में एक्स के जगह पर जो इनपुट है इसको सब्स्टिट्यूट कर देना है, तो this will be equal to e to the power x square plus one, यही आंसर हो जाएगा। आप दूसरे तरीका से भी इसको प्रोसीड कर सकते हैं। जी ओ एफ का वैल्यू होता है जी एफ एफ एक्स। सबसे पहले हम लोग इसमें एफ एक्स सब्स्टिट्यूट किए थे, हम लोग क्या करते हैं जी में रखते हैं एफ एक्स को, तो जी में एक्स के जगह पर रखेंगे एफ एक्स, तो e to the power f x, और फिर एफ एक्स का वैल्यू यहां पर रख दो तो e to the power x square plus one. दोनों में से कोई प्रोसेस आप यूज कर सकते हैं। अब दोनों यूज नहीं करना है, कोई एक जो आपको अच्छा लगे उसका यूज कीजिए, उसी का हैबिट बनाइए। हम यह यूज करते हैं, पहले एफ एक्स का वैल्यू रखते हैं और फिर एफ एक्स के वैल्यू को जी में एक्स के जगह पर रखते हैं और वही आंसर आ जाता है। अब है कि क्या हमेशा दो फंक्शन का Composite Function एग्जिस्ट करेगा? तो नहीं, हमेशा एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो क्या कंडीशन है? तो सेकेंड पॉइंट बताएगा क्या कंडीशन है। Condition for G O F to exist. G O F defined होने के लिए, एग्जिस्ट होने के लिए क्या कंडीशन है? तो इसको देखिए, एफ डिफाइंड है from set A to set B, और बी के कुछ एलिमेंट के लिए को रख करके एक नया सेट बनाया गया है। जी डिफाइंड है न्यू सेट से सेट सी में। अब देखिए A one is related to B one, लेकिन बी वन आगे नहीं जा रहा है सी में। A two is related to B two and B two is related to C one, A three is related to B three और B three is related to C two. तो सेट ए के दो ही एलिमेंट है जो सी के एलिमेंट से रिलेट हो रहे हैं। तो यदि ऐसा एलिमेंट एग्जिस्ट करता हो पहला सेट में जिसके करस्पॉन्डिंग कम से कम एक एलिमेंट सी सेट में हो, यहां पर दो एलिमेंट है सी वन और सी टू, तो कम से कम एक एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा तो हम बोलेंगे कि जी ओ एफ एग्जिस्ट कर रहा है। शायद नहीं समझे होंगे, इसको थोड़ा अच्छा समझाते हैं और एक्सप्लेन करते हैं। G O F, G of F x, X का वैल्यू यहां पर रखेंगे सेट ए के एलिमेंट से, तो यह वैल्यू जो मिलेगा एफ एक्स वह क्या होगा, एफ के लिए रेंज होगा, रेंज का एलिमेंट होगा, इमेज होगा। एक्स के जगह पर कोई भी नंबर रखेंगे तो एफ एक्स का वैल्यू जो मिलेगा वह क्या मिलेगा, एफ एक्स का range, range of f x function f. और यह एफ एक्स जो होगा जी का इनपुट होगा, मतलब डोमेन होगा। एफ एक्स का जो वैल्यू मिला वह एफ के लिए तो रेंज हो गया, जी के लिए क्या हो गया, डोमेन। और जी का डोमेन को हम लोग डिनोट करेंगे D G, domain of G. दोनों का इंटरसेक्शन फाई नहीं होना चाहिए। देखो एफ का रेंज क्या है, B one, B two, B three, F का रेंज है। जी का डोमेन क्या है, B two, B three, B four. दोनों में कॉमन एलिमेंट कौन है, बी टू और बी थ्री। तो जब तक कॉमन एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा तब तक Composite Function भी एग्जिस्ट करे, करेगा। तो Composite Function एग्जिस्ट करने का कंडीशन क्या हो गया कि range of F intersection domain of G should not be phi, मतलब कम से कम एक एलिमेंट इस इंटरसेक्शन में होना चाहिए। तो यह बात क्लियर हो गया होगा। बहुत लोग को समझने में थोड़ा कठिनाई होता है, तो कोई बात नहीं, इसको आप याद रखेंगे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में काम आएगा कभी डायरेक्ट आंसर लिखने में। अदरवाइज Composite Function का क्वेश्चन सॉल्व करने में इस डायग्राम का यूज डायरेक्टली नहीं होगा। यह बहुत आसान है Composite Function का क्वेश्चन सॉल्व करना, इस तरह से वैल्यू रख रख के सॉल्व करते हैं। तो इन सभी पॉइंट को नोट करें। इसके बाद हम लोग Composite Function के जितने फार्मूला है सभी फार्मूला एक साथ लिखेंगे, समझेंगे, फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। अब समझेंगे Composite Functions में जितने फार्मूलाज है एक साथ। ये फर्स्ट पॉइंट तो समझ चुके हैं, for G O F to exist, G O F exist करने के लिए एफ का रेंज और जी का डोमेन में कम से कम एक एलिमेंट कॉमन होना चाहिए। तो उसी को एक्सप्रेस किया गया है mathematically, range of F intersection of domain of G should not be equal to phi. Second result क्या कहता है, एफ ओ जी और जी ओ एफ इक्वल आएगा क्या, तो नॉट नेसेसरली, आ भी सकता है जब एक दूसरे का इन्वर्स हो तो, अदरवाइज नहीं आएगा। तो F O G not equal to G O F. ये थ्री फंक्शन हो कंपोजिट करने के लिए एफ ओ जी ओ एच, तो हम इसमें कम्यूटेटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ का पालन कर सकते हैं। पहले जी ओ एच कैलकुलेट करके तब एफ ओ के साथ कंपोजिट करें, या एफ ओ जी कैलकुलेट करने के बाद तब एच के साथ कंपोजिट करें। तो ब्रैकेट के पोजीशन को हम लोग चेंज कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सोल्व करने में आपको हेल्प करेगा। जैसे यह एग्जाम्पल है f x equal to two x minus one upon five x minus two, find F O F. तो कैलकुलेट करके देखते हैं क्या आ रहा है। एफ ऑफ एफ एक्स, तो सबसे पहले एफ एक्स का वैल्यू रखेंगे, F of two x minus one upon five x minus two.
और फिर इस टर्म को एफ में एक्स के जगह पर रखना है, एक्स दो जगह पर है तो इस दोनों जगह पर इस नंबर को रखना है। तो two into two x minus one upon five x minus two minus one by five into, जहां भी एक्स है एक्स के जगह पर इस रेशियो को रखोगे, two x minus one upon five x minus two minus two, rest element two minus one five minus two as it is रहेगा। अब इसको एलसीएम कर, करते हैं, सिंप्लीफाई करो, four x minus two LCM करो, minus five x plus two by, इसको मल्टीप्लाई करो, ten x minus five minus ten x plus four, cancel, ऊपर में टू कैंसिल, तो minus x by minus one cancel होकर के एक्स आ गया। यहाँ पर एफ ओ एफ, एफ को एफ के साथ कंपोजिट किया गया तो आंसर एक्स आ गया। इस एक्स आने के पीछे इसके डाटा में एक रीजन है, वह रीजन क्या है वही समझेंगे। F x equal to A x plus B by C x plus D है and f of f x equal to x हो, then a plus D zero हो जाएगा। तो यहाँ पर ए प्लस डी क्या हो है, जीरो है, टू माइनस टू। तो यह बहुत बार, दो तीन बार आईआईटी में पूछ चुका है और अदर एग्जाम में भी इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं। तो इसको फार्मूला के रूप में याद रखना है कि लीनियर बाय लीनियर कोई फंक्शन हो और ए प्लस डी जीरो हो तो उनका कंपोजिट इटसेल्फ के साथ, अपने आप के साथ कैलकुलेट नहीं करेंगे, सीधा आंसर क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। Next result, F and G are injective, दोनों यदि वन वन है तो उनका कंपोजिट भी वन वन हो जाएगा। उसी तरह से दोनों यदि सर्जेक्टिव है, ऑन टू है, तो उनका कंपोजिट भी सर्जेक्टिव हो जाएगा। यदि एफ एंड जी दोनों फंक्शन बाइजेक्टिव है तो उनका कंपोजिशन भी बाइजेक्टिव हो जाएगा। इसको इजीली आप डेराइव कर सकते हैं। इंजेक्टिव कैसे चेक करते हैं आपको पता है, तो उसे आसानी से यह डिराइव, डिराइव हो जाता है। अब एफ ओ जी का इनवर्स, इनवर्स को सेपरेट करेंगे तो ऑर्डर चेंज हो जाएगा, जी इनवर्स ओ एफ इनवर्स। यह आपके बोर्ड एग्जाम में भी इस क्वेश्चन पूछा जाता है इसको प्रूव करने के लिए, तो अभी इसका प्रूफ नहीं करेंगे। फंक्शन के लास्ट में एक वीडियो बन, एक लेक्चर रखेंगे जो केवल बोर्ड एग्जाम के लिए होगा, तो उसमें इसका डिस्कशन करेंगे। तो कंपोजिट फंक्शंस के ये सभी रिजल्ट है, इन सभी रिजल्ट को नोट करना है। इसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे।
अब इन सब क्वेश्चन को सॉल्व करना है, वन बाय वन सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। F x equal to given है, जी एक्स गिवन है, find G O F and its domain. G O F means G of F x. सबसे पहले हम एफ एक्स का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो एफ एक्स का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, root under two minus x minus one. और इस टर्म को डिफाइंड होने के लिए क्या कंडीशन होगा, तो two minus x should be greater than equal to zero. तो इसको सॉल्व करना है, two minus x greater than equal to zero implies x less than equal to two. Each step में जो कंडीशन होगा टर्म को डिफाइन होने के लिए वह आपको नोट करते रहना होगा। लास्ट में जितने कंडीशन मिलेंगे सबका इंटरसेक्शन करेंगे, वही फाइनल कंडीशन होगा एक्स पर। अब जी ऑफ दिस इनपुट निकालने के लिए क्या करेंगे, इस इनपुट को एक्स के जगह पर रखेंगे, तो रखो यहां पर रूट अंडर एक्स के जगह पर रखना है, two minus x minus one, यह इनपुट है और पहले से माइनस वन है वह भी रहेगा माइनस वन, और x less than equal to two carry होगा। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, root under root over two minus x minus two. अब ये लास्ट वाले रूट को डिफाइंड होने के लिए क्या कंडीशन होगा, root under two minus x minus two should be greater than equal to zero. अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, टू को इधर भेजो, two minus x greater than equal to two, squaring करेंगे greater than equal to four, तो फाइनली आ जाएगा x less than equal to two. तो यह जो कंडीशन है और यह जो कंडीशन है दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे, तो यहां पर दोनों तो सेम है, तो intersection x less than equal to two ही रहेगा, तो यही हो जाएगा कंपोजिशन इनका। कह रहा है कि डोमेन, तो जो एक कंडीशन लिख रहे हैं यही डोमेन हो गया, तो domain of G O F क्या हो जाएगा, minus infinity to two, this is the domain. अब देखेंगे next question, second question, f x equals to a minus x to the power n to the power one by n. आप चाहें तो इन सभी क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए पॉज करके, और उसके बाद सॉल्यूशन देखिए। एफ ऑफ एफ एक्स सबसे पहले एफ एक्स का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, a minus x to the power n to the power one by n, और इस इनपुट को फिर एक्स के जगह पर रखना है, ए माइनस जहां पर एक्स है उसके जगह पर इनपुट को रखो, a minus x to the power n to the power one by n, और यहां पर है एन पहले से, whole to the power one by n है। क्लियर है? देखते हैं एक प्रॉब्लम स्टूडेंट फेस करता है, इसमें रखने में गड़बड़ी करते हैं। यह इनपुट थोड़ा बड़ा होता है जब एक्स के जगह पर रखने में वह गलती करते हैं, तो इसके लिए एक उपाय है, वह उपाय भी समझ लीजिए। इसको रखना है एक्स के जगह पर, तो इसके लिए क्या करेंगे, उस मिस्टेक से बचने के लिए आप यहाँ पर ए है, ए लिखिए, एक्स को ब्लैंक कर दीजिए, ब्लैंक, इसके पावर एन है तो इसके पावर एन, तो एक ब्रैकेट देना पड़ेगा पावर देने के लिए। अब बाहर में भी पावर है वन बाई एन, तो वन बाई एन। जहां जहां एक्स है वहां पर आप ब्लैंक प्लेस छोड़ दीजिए, इस ब्लैंक प्लेस के जगह पर इस इनपुट को रख दीजिए, तो इसके जगह पर रखेंगे तो क्या आएगा, a minus x to the power n, यही आ जाएगा। तो जब कभी भी आपको ऐसा फील हो कि रखने में कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, तो इस ब्लैंक प्लेस वाले प्रोसेस का यूज कीजिए। अब सिंप्लीफाई करें इसको, यह दोनों पावर कैंसिल हो जाएगा, तो यह माइनस थ्री हो गया, मल्टीप्लाई करो दोनों टर्म में, a minus a plus x to the power n to the power one by n, a भी कैंसिल और फिर एन एन कैंसिल होकर के आंसर एक्स आ जाएगा। तो Composite function बहुत आसान होता है कैलकुलेट करना और समझना दोनों। Third question, f x given है, फाइंड एफ ओ एफ, फिर थ्री टाइम्स कंपोजिट करना है, फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी टाइम्स और फिर two thousand twenty one times composition करना है। अब इसमें आपको फार्मूला यदि याद है कि ए प्लस डी जीरो है यहाँ पर, ए प्लस डी जीरो, तो यह इंप्लाई करेगा f of f x equal to x, इसको एज ए रिजल्ट याद रखना था। अब थ्री टाइम्स कंपोजिट करना है, सेकेंड क्वेश्चन, यह हो गया first question. Second question, f of f of f x, तो इस, इसका तो वैल्यू निकाल चुके हैं एक्स, तो सब्स्टिट्यूट कर दो तो आंसर हो जाएगा एफ एक्स, और एफ एक्स का वैल्यू रख दो five x minus three upon x minus five, ये सेकेंड क्वेश्चन हो जाएगा। अब यही दोनों क्या होगा, रिपीट होगा, फोर टाइम्स कंपोजिट करेंगे एक्स, फाइव टाइम्स कंपोजिट करेंगे, यह एफ एक्स आ जाएगा आंसर। तो इवन टाइम्स में एक्स और ऑड टाइम्स में एफ एक्स, तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा एक्स, और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा f x. One more question इसी में ऐड करते हैं, fifth question, f inverse x निकालो। एफ इनवर्स एक्स कैसे निकालेंगे, तो फिर ये इसी रिजल्ट का यूज करेंगे। ए प्लस डी जीरो है तो we know that f of f x equal to x, और इस बाहर वाले एफ को इधर भेज दो, ट्रांसपोज करो। जैसे लॉग को इधर भेजते हैं तो एक्सपोनेंशियल, साइन को इधर भेजते हैं तो साइन इनवर्स, तो एफ को इधर भेजेंगे तो एफ इनवर्स। तो एल एच एस में रहेगा एफ एक्स और आर एच एस में हो जाएगा एफ इनवर्स एक्स। तो एफ इनवर्स एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स। क्लियर है, समझ गए होंगे इतना। कुछ और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है f x equal to x by two plus four, find f O f O f hundred times. अब हंड्रेड टाइम्स कंपोजिट कैसे करेंगे? पिछला क्वेश्चन में तो फॉर्मूला याद था ए प्लस डी जीरो होगा तो उनका कंपोजिशन टू टाइम्स में एक्स होगा, थ्री टाइम्स में एफ एक्स होगा और वो वहीं रिपीट होगा, x f x x f x. ये तो न्यू डाटा है, इसमें क्या करेंगे? तो इससे भी कोई ना कोई पैटर्न आएगा, क्योंकि हंड्रेड टाइम्स कंपोजिशन तो करेंगे नहीं, तो मैक्सिमम थ्री टाइम्स कंपोजिट करेंगे और उसे पैटर्न देखेंगे और उसके आधार पर डायरेक्ट हंड्रेड टाइम्स का वैल्यू लिखेंगे। तो सबसे पहले निकालो f of f x, f x का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो x by two plus four, और इस नंबर को रखेंगे एक्स के जगह पर, तो x by two plus four by two plus four, इसको सिंप्लीफाई करो, x by two square plus four by two plus four. Cancel नहीं करना है, कैंसिल करेंगे तो पैटर्न खराब हो जाएगा, हमको पैटर्न देखना है। One more composition f of f of f x, तो इस दो एफ का तो वैल्यू निकाल चुके हैं, इसका वैल्यू यहां पर सब्स्टिट्यूट करो, x by two square plus four by two plus four. अब इस नंबर को एक्स के जगह पर रखेंगे तो this number by two plus four रहेगा, तो एक्स बाई, हाँ यहाँ पर लिखते हैं x by two square plus four by two plus four by two plus four. Simplify करो, x by two cube four by two square plus four by two plus four. अब इसको वन मोर लाइन और लिखो, x by two to the power three, four common करो, one plus one by two plus one by two square. तो यहाँ पर पैटर्न अब दिख रहा है।
या थ्री टाइम्स कंपोजिट किए हैं तो पावर थ्री, फोर टाइम्स कंपोजिट करेंगे पावर फोर। इसमें क्या है, थ्री टाइम्स कंपोजिट में तीन टर्म जीपी का है फोर इंटू के साथ, फोर टाइम्स कंपोजिट करेंगे तो एक टर्म और बढ़ जाएगा, हंड्रेड टाइम्स कंपोजिट करेंगे तो इस जीपी में हंड्रेड टर्म सेट हो जाएंगे। तो फाइनल जो आंसर होगा F O F O F hundred times x by two to the power hundred plus four और यह one plus one by two plus dot dot hundred times hundred terms, और जीपी का सम का फॉर्मूला आपको पता है, वो रख दीजिए तो वही आंसर आ जाएगा। X by two to the power hundred plus four into GP के सम का फॉर्मूला ए, ए तो वन है, into one minus R one by two to the power hundred to the power hundred by one minus one by two, ये आंसर हो गया। X by two to the power hundred plus यह वन बाई टू ऊपर चला जाएगा, eight into one minus one by two to the power hundred, यही आंसर हो गया। तो इस तरह के मेनी टाइम्स कंपोजिट करना होगा, तो मैक्सिमम थ्री टाइम्स आप कंपोजिट करेंगे तो कोई ना कोई पैटर्न दिखेगा और उसके आधार पर जो रिक्वायर्ड क्वेश्चन है उसका वैल्यू सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ एक्स डिफाइंड है दो ब्रांच में, जी एक्स भी डिफाइंड है ब्रांच में, find G O F. Composite function में इस तरह क्वेश्चन लेंदी क्वेश्चन हो जाते हैं। अब इसके दो मेथड है सॉल्व करने के, एक तो जो मेथड अभी तक हम लोग सॉल्व करते आ रहे थे रख रख करके, वह मेथड यूज कर सकते हैं, और दूसरा मेथड है graphical method. Graphical method easier है, लेकिन समझना और समझाना दोनों कठिन है। तो पहले तो हम लोग एनालिटिकल मेथड से सॉल्व करते हैं इसको, फिर Graphical Method देखेंगे। एफ एक्स का दो ब्रांच है, अब एफ एक्स का वैल्यू रखना है तो दोनों ब्रांच का वैल्यू रखेंगे वन बाई वन। तो फर्स्ट ब्रांच को रखेंगे एक्स माइनस वन, तो जो कंडीशन है वह भी लिखना होगा। फिर सेकेंड ब्रांच का वैल्यू भी रखो four minus x with proper condition, एफ का काम तो खत्म। अब क्या करना है, जी में एक्स के जगह पर इसको रखना है। अब यहां पर भी दो ब्रांच है तो दोनों ब्रांच में रखना होगा। तो ये इसके करस्पॉन्डिंग दो ब्रांच, इसके करस्पॉन्डिंग दो ब्रांच, चार ब्रांच हो जाएगा। तो रखेंगे, जी में रखते हैं पहले पहला ब्रांच में x minus one whole square, x minus one whole square, x के जगह पर रख दिया। तो x माइनस वन को जैसे x के जगह पर रखें उसी तरह कंडीशन में भी रखना पड़ेगा x के जगह पर। अब कंडीशन यह माइनस टू से वन, x पर नहीं, जो इनपुट है उस पर लागू हो जाएगा। यहां पर इनपुट क्या है, x माइनस वन, तो minus two to x minus one less than equal to one. और जो पहले से कंडीशन यहां पर है वह कैरी होते रहेगा। अब क्या करेंगे, उसी तरह से इसको रखेंगे फिर दूसरे ब्रांच में, e to the power x minus one, और x माइनस वन को फिर रखेंगे कंडीशन के बीच में, तो one x minus one less than infinity. और जो कंडीशन पहले से है वही कंडीशन यहां पर आएगा। फिर अब इस ब्रांच को देखेंगे, इस वैल्यू को भी रखेंगे दोनों ब्रांच में, तो रखो वैल्यू। इसको ध्यान से देखिए, यह लेंदी मेथड है, एक बार सीख लीजिए। इसके बाद तो हम लोग Graphical Method सीखेंगे, तो Graphical Method जब सीख लेंगे तो फिर Graphical Method से ही इसको सॉल्व करेंगे ऐसे क्वेश्चन को। एनालिटिकल मेथड भी एक बार देख लीजिए। एक्स के जगह पर रखेंगे four minus x whole square. अब फोर माइनस एक्स को रखना है कंडीशन में भी, तो minus two four minus x less than equal to one, और जो कंडीशन पहले से है वह कैरी होगा। अब इसको रखो सेकेंड ब्रांच में, e to the power four minus x, one four minus x infinity, और माइनस टू से जो कंडीशन पहले से है टू से फोर, टू से फोर। अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे और दोनों का जो इंटरसेक्शन आएगा वह हमारा फाइनल कंडीशन होगा इस ब्रांच के लिए, इंटरसेक्शन, और वहीं डोमेन भी हो जाएगा इस कंपोजिशन का। तो इसको सॉल्व करो, यहाँ पर रफ में सॉल्व कर लेते हैं। वन को दोनों तरफ भेजेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन से टू और यह है माइनस टू से टू, तो दोनों का कॉमन क्या हो जाएगा, माइनस टू से टू, माइनस वन से टू, तो हो जाएगा माइनस वन से टू। उसी तरह से सबको सॉल्व करेंगे और इंटरसेक्शन लाएंगे और वही फाइनल कंडीशन होगा। अब मान लो किसी दो, दो कंडीशन को सॉल्व किया, इंटरसेक्शन नहीं आया, तो इसका मतलब वह ब्रांच एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो वह ब्रांच डिलीट हो जाएगा, तो तीन ही ब्रांच हो जाएगा। यदि चारों ब्रांच में इंटरसेक्शन एग्जिस्ट करेगा तो चारों ब्रांच आंसर होगा, और चारों में इंटरसेक्शन एग्जिस्ट नहीं करेगा तो वह ब्रांच डिलीट हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, और वही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो इसको तो सॉल्व करने आपको आएगा, इधर भेज करके सॉल्व करो और दोनों का इंटरसेक्शन लिखो, वही फाइनल कंडीशन हो जाएगा। आप इंटरसेक्शन सॉल्व कर लिए होंगे तो आप देखेंगे कि इस सेकेंड कंडीशन को सॉल्व करने के बाद इसके साथ इंटरसेक्शन लेंगे तो इंटरसेक्शन नहीं आएगा, तो यह ब्रांच जो है रिजेक्ट हो जाएगा। फिर इन दोनों को सॉल्व करके इंटरसेक्शन आएगा थ्री टू फोर, ये ध्यान रखना है इक्वल टू पर। फिर इसको सॉल्व करेंगे आएगा टू से थ्री। तो फाइनल आंसर क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया first branch with this condition, second branch remove हो जाएगा, सेकेंड ब्रांच अब यह हो जाएगा विद दिस कंडीशन, और थर्ड ब्रांच यह हो जाएगा विद दिस कंडीशन। तो इसको नोट कर दीजिए, वही आंसर हो जाएगा। तो equals to x minus one whole square minus one से टू, जैसे टू पर समाप्त हो रहा है ना, तो टू के जस्ट बाद ब्रांच इसको ऑर्डर में लिखते हैं, तो e to the power four minus x two two three, और लास्ट ब्रांच हो गया four minus x whole square three two four, यही हमारा फाइनल आंसर हो गया। तो यह एनालिटिकल प्रोसेस है, थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसमें बस इसी बात का ध्यान रखना है, इंटरसेक्शन करना है। यहाँ पर जो x है, x माइनस वन को इस x के जगह पर भी रखेंगे, इस x के जगह पर भी रखेंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे और पहले से जो कंडीशन है उस दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे। इंटरसेक्शन एग्जिस्ट करेगा तो यह ब्रांच रहेगा, इंटरसेक्शन नहीं होगा तो यह ब्रांच रिमूव हो जाएगा। अब कोई कहे इस कंपोजिशन का डोमेन क्या है, तो देख लीजिए माइनस वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर, माइनस वन से फोर डोमेन हो जाएगा। इसको आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। मान लो आपने सॉल्व किया और आपको चेक करना है कहीं गलती तो नहीं हो गया हो, तो एक प्रो-, एक इसमें वैल्यू है जो आपको बताएगा कि आपका प्रोसेस सही है या गलत है, आपका आंसर सही है या गलत है। प्रोसेस तो सही ही अप्लाई करेंगे आप। तो कैसे अप्लाई करेंगे, जैसे देखिए माइनस वन से टू है तो दूसरा ब्रांच जो है जीरो से नहीं हो सकता है या वन से नहीं हो सकता, टू के बाद से ही शुरू होगा, या टू से थ्री होगा, फिर नेक्स्ट जो ब्रांच होगा वह थ्री के बाद ही शुरू होगा। क्यों ऐसा होगा समझिए आप। जैसे फंक्शन को डायग्राम में रिप्रेजेंट करते हैं, तो पहला कंडीशन माइनस वन से टू, माइनस वन से टू, इसमें एरो जाएगा। दूसरा कंडीशन मान लो जीरो से थ्री हो, तो जीरो से थ्री, तो क्या हो जाएगा ना, जीरो से थ्री में जैसे इसका एरो इसके साथ गया, इसका एरो इसके साथ चला जाएगा, तो जो कॉमन वैल्यू है फिर इधर भी एरो आ जाएगा, तो वही मल्टी वैल्यूड हो जाएगा, तो फंक्शन नहीं होगा। तो जब भी ओवरलैपिंग वैल्यू नहीं मिलेगा इसमें, जो फाइनल एक्स पर जो कंडीशन मिलेगा, पहला कंडीशन में जो एक्स का वैल्यू होगा, सेकेंड कंडीशन में जो एक्स का वैल्यू होगा, उसमें कॉमन नहीं हो सकता है। कॉमन है तो कहीं ना कहीं मिस्टेक हुआ है इंटरसेक्शन करने में या इसको सॉल्व करने में। तो यह मेथड अच्छा ही मेथड है, थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन यह क्रॉस चेक भी आपको कर देगा। इसका Graphical Method जो है हम लोग समझेंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। इतना से जो है Composite Function का पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ब्रांच वाले फंक्शन का कंपोजिट निकालने का शॉर्टर मेथड, Graphical Method आप नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जिसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ रहेगा। तो Composite Function को यहीं पर हम लोग समाप्त करते हैं। Thank you.